स्वागत है दोस्तों आपका Confusion 9.2.11 में। दोस्तों जैसा कि रेलवे ने 23 तारीख को शाम में ALP and Technician का स्टेज टू का एक डिटेल मार्क्स निकाला था, जिसमें raw marks, pro rated marks and normalise marks था। तो उसमें पार्ट ए में तो सबका ठीक था, लेकिन पार्ट बी में रेलवे की तरफ से सिस्टम के द्वारा बहुत बड़ी गलती हो गई थी। उसे सुधार करके फिर इन्होंने एक फिर से रिवाइज रिजल्ट दे दिया है, तो आप लोग वो चेक कर सकते हैं। तो बेसिकली मैं ये बताने के लिए नहीं फ़ोन किया था, बेसिकली मैं इसके बाद जो बताने जा रहा हूँ, तो पहले वाले में और अब में क्या डिफरेंस आया है। उसके बाद कन्फ्यूज़न होता है कि सर <clears throat> part B में जो सिलेक्शन होगा, जो वो तो केवल क्वालिफाइंग था पार्ट बी, उसमें कैसे सिलेक्शन होगा, या तो रॉ मार्क्स के हिसाब से होगा या फिर नॉर्मलाइज मार्क्स के हिसाब से। अगर नॉर्मलाइज के हिसाब से होगा तो क्या उसके लिए 26.25 आउट ऑफ 75 में लाना है या फिर 100 में लाना है 26.25 मार्क्स, या फिर 35 मार्क्स लाएंगे तो सिलेक्शन होगा। तो इसमें मैं पूरा डिटेल आपको दूंगा ताकि आपको कहीं भी कोई Confusion ना रहे और आप बार-बार डिस्टर्ब ना हो और अपना एक्यूरेट अपना पता कर सकें कि हाँ मेरा सिलेक्शन हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। और कुछ मैं अप्रॉक्स फिर मैं Cut-off भी बताऊंगा, रांची और पटना जोन का खास करके। तो इस हिसाब से यह पूरा वीडियो आप देखिए और इसमें आपको पूरा डिटेल अब मैं बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि पहले जो एरर आ रहा था वो किस तरह का एरर था और अब जो सुधार हुआ है उसमें क्या सुधार हुआ है और कहाँ पे आप चेंजेस हुई हैं। यहाँ पे जो पहले जो निकाला गया था उसका मैं दिखा देता हूँ। ये पार्ट बी का है, पार्ट ए सबका ठीक था, पार्ट बी में ही जो था वो प्रॉब्लम था। तो यहाँ पे जैसा कि टोटल क्वेश्चन पार्ट बी में 75 था, इसमें टोटल इग्नोर किया गया दो क्वेश्चन, जिसमें आ गया total valid question 73। Raw marks इनका आया 38.333। प्रो रेटेड मार्क भी यहाँ पे यही हो गया था, pro rated marks out of 100 38.333 और नॉर्मलाइज में यहाँ इनका 45.46747 था। तो यहाँ पे जो सुधार करके हुआ है, आप दोनों में यहाँ पे एक रॉ मार्क्स पे ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप रॉ मार्क्स पे ध्यान दीजिएगा और यहाँ नॉर्मलाइज मार्क्स पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, क्योंकि इसी के हिसाब से आपको पता चलेगा कि आपका सिलेक्शन पार्ट बी में हुआ है या नहीं। तो चलिए, ये था पहले वाला। अब जो सुधार करके अभी तुरंत जो रेलवे ने जारी किया है मार्क्स, वो देख लेते हैं।
चलिए यहाँ पे देख लेते हैं, उन्हीं कैंडिडेट्स का था। पचहत्तर में उन्होंने टोटल अटेम्प्ट किया फिफ्टी थ्री, उनका टोटल करेक्ट हुआ फोर्टी टू, टोटल रॉन्ग हुआ अलेवन नंबर, और total number of question ignore sorry total wrong ग्यारह क्वेश्चन रॉन्ग किए थे, टोटल बयालीस क्वेश्चन सही किए, और टोटल इग्नोर क्वेश्चन किया गया दो, टोटल वैलिड क्वेश्चन हो गया आपका सेवेंटी थ्री, जिसमें उनका रॉ मार्क्स आया निगेटिव घटा करके thirty eight point three three three. Okay, अब देखिए यहाँ पे प्रो रेटेड स्कोर, ये जो प्रो रेटेड स्कोर हुआ वो आउट ऑफ हंड्रेड, यहाँ पे अब आपका सब सारे जिन जितने जितने लोगों का मार्क्स बताया जाएगा प्रो रेटेड, वो आपका forty two point five one one four one के हिसाब से यहाँ पे pro rated score out of hundred में आपका यहाँ पे बता दिया गया। नॉर्मलाइज्ड मार्क ये fifty nine point zero two zero eight five इनका टोटल नॉर्मलाइज्ड मार्क्स आ गया। तो अब बहुत सारे लोगों को कन्फ्यूजन होता है कि सर थर्टी फाइव परसेंट जो बोल रहा है वो सेवेंटी फाइव का होगा या फिर हंड्रेड में थर्टी फाइव नंबर लाना होगा थर्टी फाइव परसेंट। तो देख ले जिनका भी जिनका भी रॉ मार्क्स, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, मैं रॉ मार्क्स का बात कर रहा हूँ कि जिनका भी रॉ मार्क्स twenty six point two five से ज़्यादा या इसके बराबर आ रहा होगा, वो यहाँ पे प्रो रेटेड मार्क्स उनका थर्टी फाइव या इससे ज़्यादा आ रहा होगा, ठीक है। तो अगर जिनका भी रॉ मार्क्स 26.25 या उससे ज़्यादा है तो उनका ऑब्वियस है कि यहाँ प्रो रेटेड मार्क्स 35 से या था उससे ज़्यादा होगा। तो जिनका भी pro rated marks 26.25 number आ रहा है वो समझ जाइए कि उनका सिलेक्शन हो गया है, पार्ट बी में वो क्वालिफाई हो गया है, सिलेक्शन नहीं मतलब क्वालिफाई हो गया है उनका। और जिनका इतना आएगा उसमें इसमें आना ही आना है। अभी तक मुझे कोई भी ऐसा कैंडिडेट्स नहीं मिले हैं जिनका यहाँ पे रॉ मार्क्स तो आ रहा है मान लीजिए ट्वेंटी सेवन, लेकिन यहाँ पे उनका आ जा रहा है थर्टी फोर, नहीं यहाँ पे भी उनका थर्टी फाइव से थर्टी फाइव परसेंट से ज़्यादा इसमें प्रो रेटेड मार्क्स में आ रहा है तो आ रहा है। अगर किन्हीं का यहाँ पे twenty six point two five आ रहा है और यहाँ थर्टी फोर दिखा रहा है प्रो रेटेड में, तो अगर कोई ऐसे कैंडिडेट्स होंगे तो कृपया करके वो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। एक चीज़ और है, रॉ मार्क्स अगर आप अपना देखिएगा तो जिनका भी 26.25 या उससे ज़्यादा आ रहा है तो वो क्वालिफाइंग हो गया है। अगर कोई कैंडिडेट्स अपना प्रो रेटेड मार्क्स देख रहे हैं तो वहाँ पे अगर उनका 35 या उससे ज़्यादा मार्क्स आ रहा है तो वो क्वालिफाइंग हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे जो है रॉ मार्क्स में अगर आप देखिएगा तो 26.25 यहाँ प्रो रेटेड में देखिएगा तो इक्विवेलेंट टू 35 के बराबर होता है।
तो इस हिसाब से ये दोनों मार्क्स आप देखना चाहेंगे और इसमें दोनों में कंफ्यूजन आपका दूर हो गया कि कौन से मार्क्स से मेरा सिलेक्शन हो रहा है, कौन से नहीं। तो आप लोग समझ गए कि अगर रो मार्क्स के हिसाब से चलिएगा तो यहाँ पे आपको 26.25 लाना है। अगर आप अपना प्रो रेटेड मार्क्स देखिएगा तो अगर आपका 26.25 आ रहा है तो प्रो रेटेड मार्क्स में आपका 35 या उससे ज़्यादा आ रहा होगा। तो इस दोनों हाल में आपका सिचुएशन में आप क्वालिफाइंग हो गया है पार्ट बी के लिए। तो यहाँ पे लोगों का कन्फ्यूज़न उम्मीद करते हैं कि दूर हो गया होगा। और तो यहाँ पे जो 26.25 आप लीजिएगा वहाँ पे वहाँ पे टोटल जैसे वैलिड क्वेश्चन का नहीं, जैसे आउट ऑफ 75 का हम बात कर रहे हैं, लेकिन अगर आप 73 यहाँ दो इग्नोर हो गया, 73 यहाँ पे लिया गया है, तो यहाँ पे ये जो हो जाएगा आपका 26.25, ये इसका 73 का अगर आप निकालिएगा थर्टी फाइव परसेंट, उसके हिसाब से फिर ये चलेगा दोस्तों। लेकिन ज़्यादा आप चांस है कि आप लोग ज़्यादा मतलब अगर एक्यूरेट पता करना चाहते हैं तो प्रो रेटेड मार्क्स आप देखें, अपना प्रो रेटेड मार्क्स देखिए। यहाँ पे अगर आपका 35 या उससे ज़्यादा है तो आपका आप क्वालिफाइंग यहाँ पे हो गए हैं। तो यहाँ पे प्रो रेटेड मार्क्स देखिए ज़्यादा बेहतर रहेगा। यहाँ पे आप 35 या उससे ज़्यादा आ रहे हैं तो आप क्वालिफाइंग है और आप आगे का तैयारी कीजिए पार्ट ए के हिसाब से। अब रहा Cut-off का बात करते हैं, तो Cut-off अगर रांची जोन का बात करें तो पीसीएम ग्रुप वालों के लिए ज़्यादा जाएगा, ये तो ऑब्वियस है। पीसीएम ग्रुप वालों के लिए 66 टू 70 नंबर Cut-off जा रहा है। ये मैं बात कर रहा हूँ ओबीसी और जनरल दोनों का लगा के, क्योंकि दोनों का लगभग बराबर ही जाएगा Cut-off, 2-3 नंबर का फ़र्क आने वाला है दोस्तों। तो ये पीसीएम ग्रुप के लिए हो गया 66 से 70 तक का। अब आया जो ALP के लिए है, तो ALP के लिए अगर आप ओबीसी कैटेगरी के हैं तो 46 प्लस है तो ज़्यादा चांस है कि आपको साइको के लिए कॉल आ जाएगा। और अगर आप, आप जनरल हैं तो 50 तक अगर आ गया है या फिर 50 प्लस है तो आपको साइको के लिए ALP में कॉल आ जाएगा। तो इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।